So hi everyone, welcome back my YouTube channel. So friends, आज की वीडियो में बात करने वाला हूं कि जो भी स्टूडेंट jee main 2024 के लिए Application Form fill up किए थे, तो बहुत से स्टूडेंट का मिस्टेक हो गया है, जो कि अलग-अलग तरह का, जैसे अपना नाम में, कैटेगरी में, फादर्स मदर्स नेम में, या आपका एग्जामिनेशन सिटी हो गया है, इससे रिलेटेड एनी टाइप मिस्टेक हो गया है, तो आप लोग का जब Correction window ओपन होगा तो आप लोग कर सकते हो। तो वही मैं आज की वीडियो में बताऊंगा कि Correction window कब तक आप लोग का ओपन हो रहा है, और अगर होता है तो आप क्या-क्या आप Correction कर सकते हो, जो भी आपका पर्सनल डिटेल, जो भी चीज़ें आपको एनी मिस्टेक हो गया है। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। जो भी स्टूडेंट इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले रहिएगा, सारा अपडेट आपको jee main से रिलेटेड मिलता रहेगा। तो फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि आज आप लोग का हो गया 27 नवंबर, यानी कि 30 नवंबर jee mains का Application Form का लास्ट डेट है। तो 30 नवंबर के बाद अगर एक्सटेंड हो जाता है एप्लीकेशन का तो थोड़ा टाइम लग सकता है आपको, 10 से 15 दिसंबर तक आप लोग का Correction window ओपन होगा। अगर लास्ट हो जाता है 30 नवंबर यानी कि Application Form का, तो आप लोग का 5 दिसंबर से पहले आप लोग का Correction window ओपन होगा। और जैसे ही होगा तो आपको सबसे पहले आपको इस चैनल के माध्यम से बता दूंगा कि आप लोग का Correction window ओपन हो गया है। इसीलिए आप लोग मेरे WhatsApp group and Telegram group में ज्वाइन हो जाइए, ताकि जैसे ही Correction window ओपन हो तो उसका लिंक मैं वहां पर सबसे पहले आप लोग के अपलोड कर दूं, तो आप लोग सबसे पहले कर सकते हो। अब मैं बता देता हूं कि आपको जब आपका Correction window ओपन होगा तो आप क्या-क्या आप वहां पर Correction कर सकते हो। तो यहाँ पर मैंने यहाँ पर देख सकते हो लिखा हूँ कि आपका जो, अ, योर पर्सनल डिटेल्स है, जैसे कि आपका नेम में कहीं पर आपका मीनिंग में भी, में भी मिस्टेक हो गया तो आप कर सकते हो। फादर्स मदर्स का नेम में कहीं पर मीनिंग में, या डेट ऑफ बर्थ में हाइफन छोड़ना, ये सब चीज़ें हैं तो आप Correction कर सकते हो। ओके, उसके बाद है आपका कैटेगरी चेंज करना, तो अपलोड तो नहीं होगा, ऐसे भी बता दिया हूँ। आप लोग का फिलअप करना था कि आपको कौन सा कैटेगरी से बिलोंग करते हो, तो वो आपको फिलअप करना होगा। अगर वहाँ पर भी मिस्टेक कर दिया हो, अगर जनरल से हो गए या ई डब्ल्यू एस से हो लेकिन जनरल कर दिया हो, या ओ बी सी हो बी सी कर दिए हो, तो वहाँ पर आप चेंज कर सकते हो। उसके बाद आप लोग के है कि सिग्नेचर, बहुत से स्टूडेंट हैं जो कि बैकग्राउंड कुछ और डाल दिए हैं, तो अगर आप कुछ और डाल दिए हो और चाहते हो कि विजुअल नहीं है अच्छा से, तो आप इसका भी बैकग्राउंड को चेंज कर सकते हो। उसके बाद है आपका फोटो में, फोटो का जो बैकग्राउंड है वाइट होना चाहिए था, अगर आप दूसरा दे दिए हो और विजुअल यानी कि क्लियरली नहीं दिखाई दे रहा है तो आप उसका भी बैकग्राउंड ज़रूर आप लोग चेंज कर देना, यानी कि फ़ोटो दूसरा अपलोड कर देना। उसके बाद टेंथ ट्वेल्थ का मार्कशीट मिस्टेक, यानी कि जो आपका मार्क्स था वहाँ तो अपलोड तो नहीं करना है कोई भी डॉक्यूमेंट, लेकिन टेंथ ट्वेल्थ का मार्कशीट फिलअप करना है, अगर गलती कर दी हो तो वहाँ पर भी कर सकते हो। उसके बाद address change, exam city need होता है, ये भी गलती होता है तो वहाँ पर आप कर सकते हो, क्योंकि आपका जो भी आप नज़दीकी जो भी आपका एड्रेस रहेगा वहीं पर आपका नियरली एग्जाम सेंटर पर जाता है, इसीलिए आप लोग एड्रेस में कुछ गलती हुआ है तो कर सकते हो। उसके बाद है एग्जामिनेशन सिटी, एग्जाम आपका होगा वहाँ पर आप कर सकते हो Correction.
फिर उसके बाद आ जाता है आप लोग का फ़ी पेमेंट। तो बहुत से स्टूडेंट हैं जो फ़ी तो पेमेंट कर दिए हैं लेकिन फेल हो गया है, तो आप फिर से पेमेंट कर दिए हो तो आप लोग का वो जो फंड पहले वाला था आपको रिफंड हो जाएगा। जब आप लोग का एग्जामिनेशन हो जाएगा, उसका रिजल्ट आ जाएगा तो ऑटोमेटिकली। उसके बाद है एनी मिस्टेक Correction, जो भी आपका करेक्ट करना होगा वहाँ से आप कर सकते हो। और जैसे ही आता है तो आपको सबसे पहले मैं बता दूंगा, तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले रहिएगा, तो सबसे पहले आपको इन्फॉर्मेशन मिलता रहेगा। तो चलते हैं, thank you so much friends.